Hello friends, welcome to History Simplified for IAS. Today we will discuss about a text Kitab ul Hind. Kitab ul Hind को Al-Beruni ने इलेवेंथ सेंचुरी में लिखा था। Kitab ul Hind is written in Arabic language और ये मेन फोकस इस बुक का है Indian society and culture. So Indian society और कल्चर के बारे में हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। Al-Beruni का गोल था Kitab Ul-Hind को लिखने का कि कोई भी अगर इंडिया के बाहर ये जानना चाहता है कि इंडिया की सोसाइटी कैसी है तो वो इस बुक को रेफरेंस की तरह ले सकता है। और Al-Beruni ये कहते हैं कि उन्होंने काफ़ी अनबाइस तरीके से इस किताब को लिखने की कोशिश की है। Al-Beruni ने ये बुक लिखने के लिए इंडिया के पुराने टेक्स्ट को भी स्टडी किया, वेदास को स्टडी किया, पुराणों को स्टडी किया एंड इवन कुछ बुक्स को इन्होंने ट्रांसलेट भी किया into Arabic language. So this is the reason we also call him as founder of Indology. So Indian text से इंडियन सोसाइटी को समझने की कोशिश की एंड इनको रिलीजन में भी इन्होंने काफ़ी कंपैरिजन करने की कोशिश की, जो भी उस समय एग्जिस्टिंग रिलीजन थे, चाहे हिंदुइज्म हो, then Buddhism, इस्लाम, जुडाइज्म, तो जो भी रिलीजन उस समय एग्जिस्ट करते थे उनके बीच में इन्होंने कंपैरिजन करने की कोशिश की। इसलिए इनको फाउंडर ऑफ कंपैरेटिव रिलीजन भी बोला जाता है। सो Kitab-Ul-Hind को एक काफ़ी अनबाइस्ड वर्क माना जाता है उस टाइम पीरियड का on socio religious condition of India. तो इंडिया के जो सोसाइटी और कल्चर के बारे में ये बताता है, तो ये काफ़ी अनबाइस्ड अकाउंट माना जाता है। अगर Kitab-Ul-Hind की बात करें तो इसको 80 चैप्टर्स के अंदर डिवाइड किया गया है और ये अलग-अलग तरह के सब्जेक्ट्स के साथ डील करता है। अब Kitab-Ul-Hind एक इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है because ये किंग्स और बैटल्स की बात नहीं करता ज़्यादा, तो किंग्स और बैटल्स के ऊपर बिल्कुल फोकस नहीं है इसका, इसका मेजर फोकस है लोगों के ऊपर। So it tells us about the people, लोगों के बारे में बताता है, सोसाइटी के बारे में बताता है, रिलीजन के बारे में बताता है, कल्चर के बारे में बताता है, उनके फेस्टिवल्स के बारे में बताता है, जो एग्जिस्टिंग फिलोसफीज है उनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देता है। Then astronomy, then medical sciences, meteorology और जो भी उस समय इंडिया में इंटरेस्ट की चीजें थी उसके बारे में Kitab-Ul-Hind हमें इंफॉर्मेशन देती है rather than kings and battles. तो अगर हम बाकी कई टेक्स्ट के बारे में अगर बात कर ले तो उसमें जो मेजर फोकस है वो किंग्स और बैटल्स के ऊपर ही रहता था, पॉलिटी के ऊपर ही रहता था रैदर देन पीपल। लेकिन किताब उल, Kitab-Ul-Hind का जो मेजर फोकस है that is on people और काफी अनबाइस्ड वर्क है। सो इसीलिए हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू में ये बुक काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो जैसा कि हमने बोला कि इन्होंने इंडोलॉजी में भी स्टडी किया, कि that means कि इन्होंने काफ़ी बुक्स को स्टडी किया, इंडिया, इंडियन की बुक, इंडियंस द्वारा लिखी गई बुक्स को। Then उसके अलावा इन्होंने एंथ्रोपोलॉजिकल और सोशियोलॉजिकल स्टडी भी की इंडियन सोसाइटी के ऊपर। तो इसकी वजह से जो इनका जो वर्क है उसमें एक्यूरेसी भी हमें काफ़ी हद तक मिलती है। तो हमने जैसे बात की कि पॉलिटी के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं था, तो इसीलिए जो क्रोनोलॉजी जो थी इतिहास में उस समय मिलती थी हमें, तो ज़्यादातर हिस्ट्री के वर्क्स हमें उस समय के मिलते हैं, उसमें क्रोनोलॉजी को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। लेकिन albiruni के वर्क में क्रोनोलॉजी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी गई। albiruni खुद को कोई क्वेश्चन पुट करते हैं और उसी क्वेश्चन का वो आंसर देते हैं और उसी आंसर से वो हमें उस समय की जो प्रेवलेंट सोसाइटी थी उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। albiruni हमें बताते हैं about the Chaturvarna system which existed in the society, कि इंटर मैरिजेस अलाउड नहीं है, इंटर डाइनिंग अलाउड नहीं है। तो ये इंफॉर्मेशन हालांकि हमें काफ़ी जो दूसरे भी टेक्स्ट हैं, दूसरे पॉइंट ऑफ रेफरेंस है, वहाँ से भी हमें मिलती है। देन ट्रेड एक्टिविटीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं कि ट्रेड एक्टिविटीज़ डिक्लाइन पे थी। सो, क्योंकि आ, हमने फ्यूडलिज्म के जो डिस्कशन था उसमें हमने थोड़ा इस बात पे ध्यान दिया था कि कई जगह पे जो अर्बनाइज सोसाइटी थी वो डी अर्बनाइज्ड होती जा रही थी इंडिया में, हालांकि कुछ अर्बन एरियाज भी पनप रहे थे। तो जो डी अर्बनाइजेशन हो रहा था नॉर्दर्न इंडिया के अंदर, उसकी वजह से ट्रेड एक्टिविटीज कम होती जा रही थी। सो ट्रेड एक्टिविटीज कम होने की वजह से जो वैश्यास का जो ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन था उसमें भी उनको अब जगह नहीं मिल रही थी। तो दैट्स रीजन वैश्यास भी अब एग्रीकल्चर की तरफ बढ़ना शुरू हो गए। तो हमने देखा कि इस समय तक सोसाइटी में आते आते शूद्रास भी they were majorly occupied in agriculture. तो वैश्यास और शूद्रास का अब स्टेटस जो था दैट वाज ऑलमोस्ट सिमिलर, क्योंकि दोनों जो कास्ट थी they were dependent on agriculture. और इसमें हमें uh, बताते हैं कि अगर ये वेदास को रिसाइट करते थे, कोई भी मेंबर अगर शूद्रा या वैश्य कास्ट से होता है वो वेदास को रिसाइट करता है तो उसकी पनिशमेंट ये होती थी कि उसकी जो टंग है that would be cut off. Then इनके अलावा ही also talks about outcast, अंत्याजा के बारे में बात करते हैं, अनटचेबल्स के बारे में बात करते हैं कि ये लोग टाउन्स या विलेजेस जो कि मेन रेजिडेंशियल एरिया होता था उसके बाहर ये लोग रहते थे और जो मीनियल एक्टिविटीज थी उसके अंदर इनको एंगेज किया जाता था। So that means they were supporting the other classes, other caste in the society. Then Indian और पर्शियन सोसाइटीज के बीच में कंपैरिजन करते हैं और बोलते हैं कि जो सोशल डिवीजन है that is not unique to India. और ये बोलते हैं कि पर्शिया में भी इस तरह का ही सोशल डिवीजन है, लाइक नाइट्स हैं वहां पे, नाइटहुड है जिनके पास, then there are other people, then there are priestly class, then there are other people who are common common people हैं। तो जो कॉमन पीपल हैं they are being ruled by the by the knights and the priestly class. तो ऐसा ही ये इंडिया में भी इनको मिलता है। तो यहाँ पे सोशल डिवीजन में ये बोलते हैं कि इंडिया में कुछ यूनिक नहीं है, that is prevalent in many societies. लेकिन ये सोशल पोल्यूशन को क्रिटिसाइज करते हैं कि कास्ट सिस्टम को इन्होंने इतना ज्यादा क्रिटिसाइज नहीं किया जितना सोशल पोल्यूशन को किया है, कि जो अनटचेबिलिटी प्रेवलेंट है इंडियन सोसाइटी में उसके अगेंस्ट ये बात करते हैं कि अगर सोशल पोल्यूशन होगा that is against the law of nature. Then Indian society को ये क्लोज्ड सोसाइटी बताते हैं। तो ये जो डिफिकल्टी इनको फेस भी इन्होंने की वाइल डूइंग हिज वर्क, तो इंडियन सोसाइटी को समझने के लिए इनको काफी मुश्किल हो रही थी, बिकॉज इनको, uh, इनको पहले लैंग्वेज इंडिया की जाननी थी। Then he had to penetrate in the society, society के अंदर जाके उनको इन्फॉर्मेशन लेना था और उसके लिए इनको, अ, काफी लोगों को विन ओवर करना था जिनसे ये, अ, लैंग्वेज सीख सकें, जिन, जिनसे ये फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन ले सकें इंडियन सोसाइटी के बारे में। तो इन्होंने कहा कि इंडियन सोसाइटी जो काफी क्लोज सोसाइटी है वो स्टेगनेंट हो चुकी है। क्यों हुई है stagnant? Because of over emphasis on religion and traditions. तो रिलीजन और ट्रेडिशन के ऊपर ओवर एम्फेसिस है, इसकी वजह से स्टेगनेंट हो गई है। और स्टेगनेंट की वजह से क्या हुआ है कि जो साइंस में डेवलपमेंट होनी चाहिए थी वो भी इंडिया में नहीं हो रही थी। तो ये ज़्यादा जो एम्फेसिस रिलीजन और ट्रेडिशन के ऊपर आ गया, that became hindrance to the development of science. Plus ये बोलते हैं कि रिलीजन की वजह से ही इंडियंस ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे out of India, because religion उनको बोल रहा है कि you can not, you can not cross a sea, तो सी को क्रॉस करते तो आप पोल्यूट हो जाते हो। तो this is also a reason which is given by Al-Beruni, जिसकी वजह से इंडियंस बाहर जाके, आउट ऑफ इंडिया जाके वो लोग ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे, नए आइडियाज वो नहीं ला पा रहे। तो दूसरा ये बोलते हैं कि इंडियंस जो हैं they do not believe in exchange of ideas. तो आइडियाज ये दूसरों के साथ शेयर नहीं करना चाहते, फॉरेनर्स के साथ भी शेयर नहीं करना चाहते। इवन अगर कोई चीज़ जो एक नॉलेज है वो किसी एक कास्ट के अंदर है तो वो उस कास्ट के मेंबर्स उस नॉलेज को दूसरी कास्ट में जाने नहीं देना चाहते। फॉरेनर्स के पास भी इसी तरीके से वो कोई भी आइडियाज एक्सचेंज नहीं करना चाहते। तो वो एक इनकी स्टेटमेंट है जिसमें ये कहते हैं the Hindus believe that there is no country but theirs, no nation but theirs, no kings but theirs, no science like theirs. तो इसमें ये बताना चाहते हैं कि किस तरीके से जो इंडियन सोसाइटी है वो समझ, वो इंडियन समझते थे कि सब कुछ जो उनको दिख रहा है वही है। That means they don't want to go outside, दूसरे लोगों को जानना नहीं चाहते वो। Then ये कहते हैं they are haughty, foolishly vain, self conceited and stolid. Their haughtiness is such that if you tell them of any science or scholar in Khurasan or Persia, they think you both as ignoramus and a liar. तो।
ये वो कहना चाहते हैं कि इतने ज़्यादा सेल्फ सेंट्रिक हो गए, इतने ज़्यादा सेल्फ कंसीटर्ड हो गए हैं कि इनको लगता था कि जो भी नॉलेज है वो इन्हीं के पास है, इंडिया के बाहर कोई भी नॉलेज नहीं है। तो अगर इनको बोला जाए कि बाहर भी इस तरह का जो है स्कॉलर्स रहते हैं, इस तरह की नॉलेज उन लोगों के पास है, तो ये मानने को तैयार नहीं है। दैट मीन्स कि वो इनको बताना चाहते हैं कि किस तरह से जो इंडिया की एलीट क्लास थी, जो नॉलेजेबल क्लास थी, वो कितनी ज़्यादा घमंडी हो चुकी थी कि वो दूसरों के साथ ना तो आइडियाज एक्सचेंज करना चाहती थी और ना ये मानना चाहती थी कि दूसरे लोग जो है नॉलेज में उनसे सुपीरियर हो सकते हैं। देन इनके टेक्स्ट में हमें वुमेन के स्टेटस के बारे में भी पता चलता है कि वुमेन का जो स्टेटस था दैट वाज लो, और कुछ सोशल लेवल्स का भी इन्होंने रेफरेंस दिया है, like child marriage, prohibition on widow remarriage and sati system. इन सब के बारे में भी हमें Kitab Ul Hind में रेफरेंस मिलता है। देन जो हमने बात पहले भी की कि कंपेरेटिव जो रिलीजियस रिलीजन के ऊपर कंपेरेटिव स्टडीज इन्होंने की है, उसमें जैसे कि इस्लाम हो गया, then Hinduism, Zoroastrian, Christianity, Buddhism और बाकी भी जो उस समय रिलीजन्स प्रेवलेंट थी उनके बीच में इन्होंने कंपेरेटिव स्टडीज की हैं और ये हमें Kitab Ul Hind में इनके रेफरेंसेस मिलते हैं। देन इंडियन और ग्रीक स्कॉलर्स के बीच में ये फिलोसफीज को कंपेयर किया है। उस समय थोड़ा अभी पर्शिया में सूफी जो सेंट्स थे वो भी uh, सामने आ रहे थे, तो सूफिज्म और इंडियन स्कॉलर्स की जो फिलोसफी थी उनके बीच में भी ये कंपैरिजन अपनी बुक Kitab Ul Hind में करते हैं। देन इनका कहना है कि हिंदूज मुस्लिम्स के साथ साथ ज़्यादा मिंगल नहीं होना चाहते because they think the Muslims were violent violent and impure as they did not want to exchange any ideas with the latter. So इस रीजन से वो एक्सचेंज uh, नहीं करना चाहते थे आइडियाज बिकॉज वो समझते थे कि Muslims were violent and impure. अब इसका रीजन ये भी है कि लगातार जो इंडिया है that was under invasions from that part of the world, और उसमें सबसे ज़्यादा जो एक्सेलरेशन हुआ इन्वेजन्स का that was under Mahmud of Ghazni. So लगातार महमूद ऑफ गजनी के इन्वेजन्स के अंदर में रहा नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट इंडिया का and northern part as well. तो इसके बारे में वो थोड़ा सिंपैथेटिक भी है कि महमूद ऑफ गजनी लगातार जो इन्वेजन कर रहा है उससे काफ़ी प्रॉब्लम्स इंडियंस को हो रही हैं। देन ये इन्वेजन्स में जब बात करते हैं तो ये ये भी बोलते हैं कि why Mahmud of Ghazni is becoming successful in his invasions. तो उसका सक्सेस हो, सक्सेसफुल होने का रीज़न ये है कि इंडियंस जो रूलर्स हैं they don't have any kind of unity, आपस में यूनिटी नहीं है। प्लस कास्ट सिस्टम इस तरह से बना दिया गया है कि जो लोग हैं उनके बीच में भी आपस में यूनिटी नहीं है, आ, सभी लोग एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक हो चुके हैं, जिस कारण जो बाहर के जो इन्वेडर्स हैं वो इजीली इंडिया में सक्सेसफुल हो जाते हैं। देन उसके बाद ये इंडिया के कल्चर के बारे में बताते हैं, फेस्टिवल्स के बारे में बताते हैं, इंडियंस की ईटिंग हैबिट्स क्या है, वो किस तरह के कपड़े पहनते हैं, किस तरह के ऑर्नामेंट्स पहनते हैं, उसके ऊपर भी ये आ, ये हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं और बोलते हैं कि that is very much different from his own land. तो पर्शिया से काफ़ी ज़्यादा ये डिफरेंट था। अगर इन, इनके बारे में देखें तो he was actually from Uzbekistan, जो आज का उज्बेकिस्तान है वहां से ये बिलोंग करते थे, but Mahmud of Ghazni brought him to Persia और काफ़ी सालों तक ये पर्शिया में ही रहे। And then he was even patronized by Mahmud of Ghazni. Then ये बताते हैं अबाउट द 15 ट्रेड रूट्स। तो ट्रेड के बारे में थोड़ा सा इन्होंने इन्फॉर्मेशन दिया है कि इंडिया के जो नॉर्दर्न इंडिया के जो 15 ट्रेड रूट्स हैं वो काफ़ी जगह तक जाते हैं। सो, ये जो ट्रेड रूट्स हैं they start from some important places in North India और 15 इस तरह के ट्रेड रूट्स एग्जिस्ट करते हैं। ये इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड होती है from this book of Al-Biruni. So thank you very much and have a very nice day.